Uh, so hello everyone, I welcome you all to U IAS. So we are going to discuss a very important topic in this session. एक तो एक एस्पेक्ट है that is related with A U K U S, जो सबमरीन से रिलेटेड है, न्यूक्लियर सबमरीन के कंसेप्ट से रिलेटेड है, तो वो हम डिस्कस करेंगे। जैसे you can see this is nuclear submarine और ये इसका ऐसा पेट्रोलिंग करने वाली है। तो ये मतलब this is submarine, nuclear non nuclear का कंसेप्ट आगे डिस्कस करेंगे। पहले भी we have discussed on this, काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। तो देखो एडिटोरियल में अगर देखा जाए तो आज एक टॉपिक है जो हमारे एग्ज़ाम के अंदर आ सकता है। ये टॉपिक इंटरनेशनल रिलेशन का है। इसके अलावा न्यूज़ में देखोगे तो ये है, एक तो जो एक अमेंडमेंट किया गया है money laundering and maintenance of records rule पे, S three N two flu है। इसके बाद इंडिया ऑस्ट्रेलिया ने audio visual co production agreement sign किया गया है। सेमीकंडक्टर के ऊपर we have discussed yesterday also, कल भी हमने डिस्कस किया था। ये सारे आपके टॉपिक्स जो है आज हम लोग डिस्कस करेंगे। प्रीलिम्स का क्वेश्चन देख लो। With respect to forest certification in India, consider the following statement. Currently forest in only one state, Chhattisgarh, are certified. Certification industry offers a multi-layer audio system that seeks to authenticate the origin, legality and sustainability of the forest-based products such as timber, furniture, handicraft, paper and pulp, rubber and many more. Two main types of certification are on offer: forest management and chain of custody. तो करेक्ट आपको बताना है, ठीक है। तो one two one only, one two three, two and three, तो कमेंट सेक्शन में यू कैन आंसर। ये जो क्वेश्चंस ऑलरेडी हम लोगों ने प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज में कवर किया हुआ है। तो प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज जो सुबह सात बजे आती है, इंग्लिश में होती है, तो उसमें आप ये सेशन देखोगे तो मंडे टू फ्राइडे का टाइम रहता है। उसमें Monday to Friday morning seven A M sharp को आपको स्टार्ट हो जाता है। तो उसमें we have discuss this topic, तो ये आप ध्यान रखें। तो पहले क्वेश्चन मैंने आपको दे रखा है। देखो आज के टॉपिक्स में एक तो हम ए यू के यू एस, फिर I will give you a mains question. Mains question आपको एकदम से दैट वी विल डिस्कस, जिसमें आपको लिखना है, तो बहुत अच्छा एक सोचने का एक स्कोप प्रोवाइड करेगा आज का जो मेंस क्वेश्चन है। दूसरा एक चीज़ ये भी है कि आज का जो कल जो आपने मैंने आपके लिए प्रश्न दिया था उसका बेस्ट आंसर भी I am going to share with you. In news topics के अंदर एक तो एस थ्री एन टू है, amendment amended the prevention of money laundering maintenance of records rule है, सेमीकंडक्टर I P F है, India Australia co production visual agreement है, फिर प्रीलिम्स का क्वेश्चन जो मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। मेंस के अंदर देखा जाए तो ये मेंस का प्रश्न, weaponization of country in this polarized world will not make world order stable, है ना। तो यहाँ पे इस ध्रुवीकृत दुनिया में देश का शस्त्रीकरण विश्व व्यवस्था को स्थिर नहीं करेगा। चर्चा करना, सोचना पड़ेगा आपको, क्योंकि जैसे ए यू के यू एस जो अरेंजमेंट है उस पर आगे चर्चा करेंगे, तो whether that will that is somehow क्या ये किसी देश का वेपनाइजेशन है क्या, क्योंकि we are providing a nuclear submarine to Australia, और not we means UK and US they are providing nuclear submarine to Australia. और ऐसी स्थिति में कैन we से कि this particular step जो लिया गया है, so that will also affect the world order as a whole, world order आपका अफेक्ट होगा। So let's start with the first editorial, the moment of reckoning of UK and US Australia. इससे जैसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, before that let me give you the context, एक कंटेक्स्ट डिस्कस करते हैं एंड <clears throat> उसके बाद हम डिस्कस करते हैं। देखो पहला चीज तो हमें क्या डिस्कस करना है, अबाउट द सबमरीन, सबमरीन के बारे में। सबमरीन देखो, when you talk about the submarine, submarine आपकी एक तो न्यूक्लियर सबमरीन होती है and then you have a non nuclear submarine, non nuclear submarine. तो submarine can be nuclear also, submarine can be non nuclear also. तो इस फुटेज से ज़्यादा समझ में आ जाएगा। तो सबमरीन जो है it can be nuclear also and non nuclear. जैसे अगर मान लो सबमरीन मूव कर रही है तो उसको एनर्जी की जरूरत आती होती है, तो एनर्जी का सोर्स क्या हो सकता है, न्यूक्लियर एनर्जी हो सकता है। इट मीन्स व्हाट कि आप क्या करोगे कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर, छोटा सा न्यूक्लियर रिएक्टर सबमरीन में रखोगे, मतलब उसमें रहेगा, और उसके माध्यम से जो एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, जैसे जो सिविल एस्पेक्ट है, सिविल एस्पेक्ट है जब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है तो उसमें न्यूक्लियर रिएक्टर्स के माध्यम से आपका एनर्जी प्रोड्यूस होती है। इसी तरीके से what you are going to do is, ये जो सबमरीन है, इस सबमरीन में आप न्यूक्लियर एनर्जी को, न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल करते हो एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, और उसके लिए एक न्यूक्लियर रिएक्टर का इस्तेमाल होगा। फिर दूसरे सबमरीन सबमरीन्स होती हैं जिसे हम कहते हैं non nuclear submarine. Non nuclear submarine में मान लो डीजल इलेक्ट्रिक बेस्ड होती है, डीजल या इलेक्ट्रिक बेस्ड होती है, या फिर अभी बात चल रही है कि लिथियम आयन बेस्ड बैटरीज का इस्तेमाल किया जाए। फिर आपकी एक बात होती है जिसे हम ए आई पी मॉड्यूल बोलते हैं, ठीक है। सो ए आई पी मॉड्यूल जो सबमरीन्स होती हैं, तो जैसे डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, अब इनको क्या होता है, इनको हर कुछ समय में चार पाँच छः दिन के अंदर ऊपर आना पड़ता है, ऑक्सीजन, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को स्टोर करके फिर नीचे जाएंगे। तो इससे इनको डिटेक्ट होना बहुत आसान है कि इनको पता है कि अच्छा सबमरीन यहाँ पे गई तो पाँच दिन में यहाँ पहुँचेगी, तो यहाँ पे ऊपर जरूर इस जगह पे निकलेगी, तो जो एनिमीज है वो इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं। लिथियम आयन बैटरीज अभी प्रोडक्शन चल रहा है, इसकी डिमांड बहुत है क्योंकि फोर्टीन डेज और उससे ज़्यादा जो सबमरीन है वो नीचे आपकी रह सकती है बिना पता चले। फिर एक ही ए आई पी मॉड्यूल सबमरीन है, वो इस डीजल इलेक्ट्रिक आ, आ, को रिप्लेस कर सकती है, जिसमें एयर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन का इस्तेमाल होता है। तो इसमें क्या है कि जो ज़रूरत पड़ती है कि सबमरीन को बार बार ऊपर जाना पड़ता है ऑक्सीजन को सप्लाई, जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के लिए, या जो आ, आ, मतलब जो बार बार ऊपर जाना पड़ता है एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के लिए, तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या बहुत कम पड़ेगी, तो उसे एयर इंडिपेंडेंट मॉड्यूल बोलते हैं। तो नॉन न्यूक्लियर सबमरीन, अब देखो अगर आपके पास न्यूक्लियर सबमरीन है, एक बार अंदर गई तो चाहे महीनों रख लो कोई दिक्कत नहीं है, बट इसका डिसएडवांटेज क्या होता है इस सबमरीन का? डिसएडवांटेज ये होता है कि इसमें साउंड क्रिएट होती है और ये साउंड इजीली डिटेक्ट हो सकती है। ये इसका बहुत बड़ा वी कैन से डिसएडवांटेज होता है। और इस वजह से जो आपकी नेवी है वो प्रेफर करती है नॉन न्यूक्लियर सबमरीन को, न्यूक्लियर सबमरीन का। लेकिन अभी क्या है, न्यूक्लियर सबमरीन का एडवांटेज क्या होता है कि बहुत समय तक ये आपका नीचे रह सकती है, प्लस आपको उसमें चेंजेस भी करने पड़ेंगे। जो स्ट्रक्चर है, पहले सबमरीन जैसे बनती थी उसमें पूरा स्ट्रक्चर में बदलाव करने पड़ेंगे, जो अगेन एक चैलेंजिंग टास्क आपका बन जाता है। अब अगर देखा जाए ये समझने के बाद दूसरी चीज़ हमें क्या समझनी है कि जो इलाका है, जैसे फॉर एग्जांपल आपका इंडो पैसिफिक का इलाका है, इंडो पैसिफिक का जो इलाका है उसमें आपके एक तो इंडियन ओशन रीजन है, इंडियन ओशन रीजन है, और दूसरा रीजन आपका आता है that is Pacific Ocean region. एक तरफ इंडियन ओशन रीजन है, दूसरा Pacific Ocean region, Central Pacific Ocean का इलाका है। अब ये जो रीजन है, इस रीजन के अंदर चाइना अपने प्रेजेंस को इंक्रीज कर रहा है। इंडियन ओशन रीजन में, पैसिफिक ओशन रीजन में चाइना अपने प्रेजेंस को कंटिन्यूस बेसिस में इंक्रीज कर रहा है। तो एक पावर ब्लॉक डेवलप किया जिसे हम इंडो पैसिफिक बोलते हैं, इंडियन ओशन से लेके सेंट्रल पैसिफिक ओशन में। अब इसमें एक देश बनता है जिसे हम कहते हैं ऑस्ट्रेलिया, जो कि क्वाड का भी हिस्सा है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया को ज़्यादा चिंता इसलिए हो रही है क्योंकि बहुत सारे पास में, जैसे मान लो किरीबाती आइलैंड है, वहाँ तक चाइना पहुँच गया। चाइना चाह रहा है कि उसका जो ये जो पोर्शन है वेस्टर्न पैसिफिक ओशन पे, उस पर पूरे तरीके से कंट्रोल रखे। तो किरीबाती में अपना जो प्रेजेंस है, उस प्रेजेंस को काफ़ी हद तक जो आ, आप कह सकते हैं कि चाइना का प्रेजेंस किरीबाती और वहाँ के जो समोया आइलैंड और इन सब में प्रेजेंस, तो प्रेजेंस हो गया। तो ऑस्ट्रेलिया को भी इस चीज़ का बहुत बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है। और दूसरे देश हैं, यूएस है, जापान है, दे ऑल्सो वांट कि किसी तरीके से चाइना के एग्रेशन को इस यहाँ पे रोका जाए। और United Kingdom they also want कि किसी तरीके से चाइना के एग्रेशन को इस जगह पे रोका जाए। So that is that is the reason A UK US का फॉर्मेशन आपका हुआ, जिसमें ऑस्ट्रेलिया को यूके और यूएस एक न्यूक्लियर सबमरीन देने की बात करते हैं, न्यूक्लियर सबमरीन देने की आपकी बात करता है। अब इसमें देखो, एक बार अगर न्यूक्लियर सबमरीन प्रोवाइड कर दी जाए ऑस्ट्रेलिया को, तो वहां पे कुछ रास्ते खुल जाते हैं। पहली चीज तो क्या है कि उस रीजन में अगर ऑस्ट्रेलिया के पास न्यूक्लियर सबमरीन होगी तो वो इंडिया के लिए भी क्या फ्यूचर के अंदर कंसर्न हो सकता है क्या? क्योंकि आज मान लो ऑस्ट्रेलिया ने न्यूक्लियर सबमरीन वहाँ पे चलाना शुरू कर दिया, कहेंगे कि हम चाइना को रोकने के लिए ऐसा प्रयास कर रहे हैं, दूसरा फिर दूसरे देश भी ऐसा करने लग जाएंगे। तो एक प्रकार से जैसे ही न्यूक्लियर सबमरीन उस इलाके में आ जाएगी तो इंडियन नेवी का जो डोमिनेंस है उसमें रिडक्शन देखने को मिल सकता है। तो ये एक तरीके से इंडिया के लिए भी फायदा नहीं है। लेकिन इंडिया दूसरे एंगल से भी सोचता है कि अगर चाइना को रोकना है तो वो डायरेक्ट तो रोक नहीं सकता है, या सिर्फ अपने खुद के द्वारा उसको नहीं रोका जा सकता। तो यहाँ पे दूसरे देश इस प्रकार का कदम उठाएंगे तो चाइना के एग्रेशन को भी रोका जा सकता है। तो एक तो ये इंडिया की बात होगी। दूसरा दूसरा एस्पेक्ट क्या हाईलाइट किया गया, this is again related with कि अगर यूएस है, यूएस क्या ये जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो इजीली ट्रांसफर कर पाएगा क्या, एक्सपोर्ट और ये सब आसानी से कर पाएगा क्या? तो क्योंकि इसमें काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं, whether they will accept it और नॉट, उनमें उन अपने लॉ को बदलना पड़ेगा काफ़ी चीज़ें, क्योंकि एक्सपोर्ट uh, जो एक्सपोर्ट कंट्रोल रिजीम है वो डिफिकल्ट है। फॉर एग्जांपल, क्योंकि uh, जो देश नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी को साइन नहीं करते, जिसे एनपीटी कहते हैं, तो उन देशों को उन देशों को नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी मतलब आप किसी भी प्रकार से न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर वेपन है और इन सबको और ज़्यादा नहीं करोगे। तो एनपीटी का जो साइन किया गया जिसमें कट ऑफ डेट 1967 का ईयर रखा गया, फिर इस ट्रीटी को इंडिया ने भी नहीं साइन किया और भी कई देश हैं जो उन्होंने साइन नहीं किया। तो ऐसे देश जिन्होंने एनपीटी साइन नहीं किया है उनको न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को नहीं ट्रांसफर किया जा सकता। तो मतलब यूएस इस चीज़ से बाउंड है कि क्या हम प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो उन्हें अपने लॉ और इन सब में थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी करनी पड़ेगी। ये एक चैलेंज आपका बन जाता। एक बार अगर ऑस्ट्रेलिया को प्रोवाइड कर दिया तो फिर इंडिया के पास भी इजीली वो ट्रांसफर कर सकते। कई कंडीशन में देखा जाए तो जैसे कई एग्रीमेंट साइन भी किए हैं, वन टू थ्री एग्रीमेंट पहले साइन इंडिया और यूएस के बीच में हो चुका है, तो प्रोवाइड किया हुआ है, लेकिन फिर भी ऑस्ट्रेलिया को इस चीज़ से भी डील करना पड़ेगा, ऑस्ट्रेलिया को इस चीज़ से डील करना पड़ेगा कि क्या यूएस अपने उसमें बदलाव करके और फिर ये जो टेक्नोलॉजी है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वो प्रोवाइड करता है टू ऑस्ट्रेलिया, मतलब यूएस अपने लॉ में चेंज करके uh, जो है प्रोवाइड करता है ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी। तो ये ये सब बातें जो है इसमें चर्चा की गई है, ठीक है। यही सारी चीज़ें इसका pdf मैं आपसे Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पे I will share with you, तो आप उसको एक बार गो थ्रू जो है हो जाना। यही सारी बातें इसके अंदर जो है लिखी गई हैं। तो यहाँ पे एक चैलेंज भी बन जाता है। अब इसमें किस तरीके से प्रोसीड किया जाए, दोनों देश ऑस्ट्रेलिया यूएस किस तरीके से प्रोसीड करते हैं, that is also a case. और साथ में जैसे ये भी एक चैलेंज बनता है कि जैसे अब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, जैसे अभी हमने डिस्कस किया है, आ, क्योंकि ये एक अलग तरीके का एग्जाम्पल सेट कर देगा कि जो न्यू जो नेवल रिएक्टर्स हैं उसको प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया जाएगा, तो मतलब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल आपका हो रहा है सबमरीन में। मान लो सबमरीन बहुत बड़ा कुछ ब्लास्ट और कुछ हो जाए तो उसमें क्या होगा, वो जो न्यूक्लियर रेडिएशंस हैं वो समुद्र के अंदर बहुत समय तक प्रेजेंट हो सकती हैं, तो उसको कैसे कंट्रोल करोगे। धीरे धीरे फिर इस प्रकार के नेवी के द्वारा भी स्टॉक पाइलिंग या स्टोर करना शुरू हो सकते हैं कि इस प्रकार के न्यूक्लियर रिएक्टर, तो फर्दर वेपनाइजेशन की तरफ हम प्रोसीड कर सकते हैं। आज एक देश करेगा, फ्यूचर के अंदर जब सिचुएशन आज से दस बारह तेरह साल बाद चेंज होगी तो दूसरा देश भी शुरू कर देगा। तो ये एक चैलेंज बन जाता है क्योंकि there are certain requirements as per the non proliferation treaty also, as per the guidelines of International Atomic Energy Agency जो इस चीज़ को मॉनिटर करता है। तो कुछ गाइडलाइंस हैं, अब अगर गाइडलाइंस हैं तो उन गाइडलाइंस को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए वो एक चैलेंज बनता है। दूसरा ये भी कहा गया कि देखो जैसे मान लो यूरेनियम है, अब यूरेनियम का आप इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए भी न्यूक्लियर रिएक्टर के माध्यम से करते हो, अब इसको और ज़्यादा एनरिच कर दिया 90% के ऊपर, तो इससे आप न्यूक्लियर वेपन भी बना सकते हो। तो यूरेनियम अगर आप, क्योंकि अगर आप ये सारी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हो ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया के पास यूरेनियम का तो बहुत अच्छा भंडार है, तो अगर आपने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर एक बार कर दिया तो वो न्यूक्लियर वेपन बना लेगा, न्यूक्लियर वेपन बना लेगा, उसका स्टॉक पाइलिंग भी शुरू हो सकता है। नेवल रिएक्टर्स जो डेवलप होंगे आज के समय में आप कहोगे ठीक है हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसको एनरिच करके न्यूक्लियर वेपन भी बहुत आसानी से बन सकता है, मतलब उसी सेम चीज़ से आप न्यूक्लियर वेपन भी बना सकते हो। तो आज एक ऑस्ट्रेलिया के साथ किया, फ्यूचर के अंदर और भी देश के साथ हो सकता है। तो ये थोड़ा सा चैलेंज आपका बन जाता है। नेक्स्ट देखते हैं H three N two flu claims two lives health ministry ने कहा है। तो इसे हम साइंस एंड टेक के अंदर इस टॉपिक को इंक्लूड कर सकते हैं, तो ये एक बार देख लेते हैं। अच्छा, इससे पहले कल मैंने आपको ज्योग्राफी एनवायरनमेंट के करंट अफेयर्स के टॉपिक रात को आठ पैंतालीस पे करवाए थे, ठीक है। दो लेक्चर साइंस टेक के हो गए और एक लेक्चर इसमें है, तो इसमें सब चीज़ें प्रीलिम्स प्रोस्पेक्टिव से डिस्कस किए हैं। तो इसको आप लोग गो थ्रू हो, जो एटलीस्ट दो हज़ार तेईस का एग्जाम दे रहे हैं तो आप लोग जरूर से गो थ्रू हो, फॉलो करें, क्योंकि सब रिवाइज फटाफट आपका हो जाएगा। ये डेली बेसिस में आपका ये session लगभग साढ़े आठ से नौ बजे के बीच में अपलोड हो जाता है, तो रिवीजन session है कि आप लोग उसको खासतौर से ज्योग्राफी एनवायरनमेंट साइंस का एरिया आपका अच्छे से कवर हो जाए। कल मैंने ये चार टॉपिक, चार क्या अराउंड सात से आठ टॉपिक कवर किए थे, चार तो थंबनेल में दिख रहे हैं, ऑलरेडी अपलोडेड है, तो देख लेना जो तेईस की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एच थ्री एन टू के बारे में डिस्कस करते हैं, तो पहली चीज तो आप ये समझो कि एच थ्री एन टू क्या है, तो ये एक इन्फ्लुएंजा वायरस है, ठीक है, जो कि इन्फेक्शन कॉज, कॉज कर सकता है। तो देखो वायरस जो होता है, वायरस आपके खासतौर से देखोगे तो एक तो डीएनए बेस्ड भी हो सकता है, आरएनए बेस्ड भी हो सकता है। बताओ कोरोना वायरस जो है वो is it RNA based virus और ये डीएनए बेस्ड वायरस है, कौन सा वायरस है? तो यहाँ पे देख, जैसे एच थ्री एन टू क्या है, ये इन्फ्लुएंजा वायरस है, इसके कई टाइप्स हैं, different types A B C D, और ये जो इन्फ्लुएंजा ए है इसको फर्दर आपका क्लासीफाई किया गया है एच थ्री एन टू। अब देखो वायरस क्या होता है, जैसे वायरस का स्ट्रक्चर इस प्रकार का होता है कि वो अपने आप को बदलता रहता है, मतलब उसके जीन में बदलाव होते रहते हैं, मतलब देयर इज अ म्यूटेशन, बदलाव होता है और वेरिएंट नए नए आते रहते हैं, बदलाव होगा तो नए नए वेरिएंट्स आते रहते हैं। तो यहाँ पे एच थ्री एन टू भी एक प्रकार का वेरिएंट आपका प्रेजेंट होता है। तो ये जो वेरिएंट है ये खासतौर से पिग्स जो होते हैं, पिग्स में सर्कुलेट आपका होता है, पिग्स को अफेक्ट करता है। S influenza A H three N two variant virus की अगर बात करें तो ये लाइक फॉर एग्जांपल उसमें बदलाव हुआ था टू थाउजेंड नाइन में H one N H one N one pandemic जो वायरस है जो आपका डिटेक्ट किया गया तो उसमें कुछ बदलाव हुए, फिर एच थ्री एन टू बना, फिर धीरे धीरे इस वायरस को भी डिटेक्ट आपका किया गया। आ, ये जो H three N two virus है, ये अगर सपोज करो कोई भी पर्सन है वो पिग्स से काफ़ी एक्सपोज्ड है, जैसे आ, आ, कई फार्म्स होते हैं वहाँ पिग्स होते हैं और दैट पिग इज अफेक्टेड या infected by H three N two से वो अफेक्टेड इन्फेक्टेड है और कोई इंसान उसके पास बहुत समय तक रहता है तो उसको ट्रांसफर हो सकता है। अब ये आपको यहाँ पे बहुत स्पेसिफिक पॉइंट आपको याद रखना है कि ये जो ट्रांसफर है वायरस का वो बहुत ही लिमिटेड है, लेकिन दूसरे जो वायरस है, मतलब इन द सेंस कि एक बार सपोज करो एक पिग है, पिग से ये ट्रांसफर हो गया ह्यूमन को, बट ह्यूमन से ह्यूमन फिर इजीली ट्रांसफर हो सकता है। तो human to human although limited है, आ, इतना आसान ट्रांसफर नहीं है, बहुत समय तक प्रेजेंस होना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि टच किया और ट्रांसफर हो गया। लेकिन अगर इंडिविजुअल पिग के पास बहुत समय तक है, उस पिग के पास जो कि ऑलरेडी इन्फेक्टेड है इस वायरस से, तो देयर इज हाई पॉसिबिलिटी कि उस पर्सन को वो ट्रांसफर हो जाए और उस पर्सन को ट्रांसफर होने के बाद दूसरे पर्सन को भी it can be easily transferred, human to human भी आपका ट्रांसफर हो सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। This is related with government amends KYC and add to add NPOs politically exposed person. ठीक है, तो इसमें uh, ये टॉपिक इकोनॉमी साथ में मान लो क्रिप्टो करेंसी, मनी लॉन्ड्रिंग का टॉपिक एक आता है आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर, उसमें हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। यहाँ पे देखो मनी लॉन्ड्रिंग एक प्रकार का बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है आज के समय में। देखोगे ना तो मनी लॉन्ड्रिंग बहुत बड़ा चैलेंज है, खास तौर से जो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है आ, उनको देखना, प्लस इंटरनल सिक्योरिटी में देखना कि मनी लॉन्ड्रिंग को किस तरीके से रोका जा सके। अब जैसे मान लो आपके पास पैसा है, अब उस पैसे को आप किसी फॉर्म में कन्वर्ट करके दूसरी जगह ट्रांसफर कर सकते हो, तो उसे मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। अब उसको फिर दूसरे तरीके से दोबारा से आपके देश में लेकर आया जा सकता है। और आज के समय में पैसे को पहले मान लो हवाला के माध्यम से हवाला के माध्यम से ट्रांजैक्शन करा दिया जाता था, पता ही नहीं चलता। मान लो आपको सौ करोड़ ट्रांसफर करने हैं तो आपने हवाला ट्रांजैक्शन के माध्यम से उसको ट्रांसफर कर दिया, तो उसे हम हवाला ट्रांजैक्शन कहते हैं। अब क्या है, डिफरेंट तरीके आ गए, जैसे क्रिप्टो करेंसी आ गई। अब क्रिप्टो करेंसी इतना अधिक रेगुलेटेड है नहीं, कहाँ से क्या जनरेट होता है, कैसा ट्रांजेक्शन होता है, बहुत मुश्किल है या अभी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है डिटेक्ट कर पाना। तो अगर मनी लॉन्ड्रिंग के लिए क्रिप्टो करेंसी या ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो जरूरी क्या है कि कौन ट्रांजेक्शन कर रहा है उसकी आइडेंटिटी का पता होना बैंक्स को, या जो भी क्रिप्टो करेंसी को रन करता है तो उसके पास आइडेंटिटी होना चाहिए, मतलब नो योर कस्टमर या के वाई सी नॉर्म्स को जो है उसको फुलफिल करना पड़ेगा, जिससे ये पता चले कि अच्छा ये जो क्रिप्टो करेंसी इसमें ट्रांजैक्शन इसके आइडेंटिटी का यूज करके किया गया है। तो अभी अगर चेन क्रिएट की जाती है कि अच्छा पैसा का मनी कैसा ट्रांसफर किया गया, मनी लॉन्ड्रिंग कैसे की गई है, तो इस केवाईसी नॉर्म्स के माध्यम से थोड़ा आसान हो जाता है। पहले आपको पता ही नहीं था, अब आपको पता है कि अच्छा ये अकाउंट है, इससे ऐसे ट्रांसफर हुआ है, और केवाईसी के नॉर्म्स को अगर ऑप्ट किया तो ये चीज़ें थोड़ी आसान हो जाती है कनेक्ट करना, क्योंकि आपको जानकारी है कि अच्छा इसका अकाउंट है ये। सो यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इस पर बदलाव किया, prevention of money laundering maintenance record rule. अब इसमें क्या है कि ये जो नॉर्म्स हैं जिसे हम नो योर कस्टमर, जैसे आप बैंक में जाते हो तो के वाई सी नॉर्म्स होते हैं, आपका आधार डिटेल्स, फोन नंबर और सारी जानकारी आपकी होती है, तो इसको इंक्लूड किया गया है। Politically exposed person, NPOs, non profit organisations और जो डिजिटल एसेट्स हैं, मतलब आपके जो वर्चुअल करेंसी है, क्रिप्टो करेंसी, इस तक इसको फर्दर एक्सपैंड किया गया। तो prevention of money laundering maintenance of record rule को बदलाव करके केवाईसी के नॉर्म्स को पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन, आगे देखेंगे क्या होते हैं ये, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस और जो वर्चुअल एसेट्स है उन तक भी आपका रखा गया। एंड uh, यहाँ पे असेसमेंट uh, किया गया और इस बात को हाईलाइट किया गया कि हो सकता है कि uh, जो अलग अलग तरीके अपनाए जा रहे हैं मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, तो इसलिए केवाईसी रिक्वायरमेंट को मैंडेटरी आपका uh, किया गया, इस चीज को आपका मैंडेटरी किया गया। अब इसमें क्या है कि जब आप मैंडेटरी कर, करते हो तो खास तौर से जैसे मान लो जो भी आपका रिपोर्टिंग एंटिटी है या जिसके माध्यम से ट्रांजेक्शन हो रहा है उसे वो रिकॉर्ड को रखना पड़ेगा एटलीस्ट फाइव ईयर्स। तो कभी कोई केस खुलता है तो पाँच साल तक आपके पास रिकॉर्ड है तो उस रिकॉर्ड को चेक करके अगर केस एस्टेब्लिश करना है तो किया जा सकता है। तो पॉलिटिकली एक्सपोज्ड जो पर्सन्स होते हैं they are like कई प्रकार के prominent functions by a foreign country, जैसे मान लो senior politician, senior government, judicial, military officers. तो ये क्या होते हैं, जैसे मान लो हमारे देश में कोई पर्सन है उसको पैसा दे दिया गया, पाँच लाख रुपए दे दिया, आठ दस लाख रुपए ट्रांसफर कर दिया गया, तो और वो फिर अगर किसी ने कुछ पैसा दिया तो there is a possibility कि वो अपने एजेंडा के माध्यम से कार्य कर रहे होंगे। तो यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि क्या ऐसा तो नहीं है कि मान लो कोई मान लो पॉलिटिकल पार्टी, कोई लीडर है, कोई कई पर्सन उसको पैसा ट्रांसफर कर रहा हूँ, they are working in against the country's interest, country के इंटरेस्ट के खिलाफ है। तो यहाँ पे आ, कुछ डेफिने इसमें ये हाईलाइट किया गया कि अगर मान लो ऐसे पर्सन को ट्रांसफर हो रहा है किसी माध्यम से तो वहाँ भी केवाईसी का आपकी प्रक्रिया को फॉलो करना पड़ेगा। ऐसा नहीं गए घूमने गए तो कुछ पैसा ऐसे हाथ में पकड़ा दिया। तो transaction of rupees ten lakh and above will have to be reported. Financial intelligence unit जो है उसको रिपोर्ट करना पड़ेगा दस लाख या उससे ज़्यादा का ट्रांजेक्शन होता है। या फिर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, मान लो रिलीजियस चैरिटेबल पर्पस के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसको भी इस लिस्ट में ऐड किया गया है। एंड uh, यहाँ पे uh, जो lowering of ownership threshold from thirty twenty five percent to ten percent, thereby treating any individual or group holding ten percent ownership in a reporting entity as a beneficial owner for the purpose of PMLA। तो यहाँ पे बदलाव किया गया। जैसे मान लो uh, कोई भी एंटिटी है, अब उसमें एक इंडिविजुअल की ओनरशिप दस परसेंट की है, तो अगर दस परसेंट या उससे ज्यादा की ओनरशिप है तो उस पर्सन को भी ये सारे कंडीशंस को मानना पड़ेगा। Everything like he will be considered as a beneficial owner, उसे बेनिफिशियल ओनर के रूप में कंसिडर किया जाएगा और उसे भी फिर ये सारे केवाईसी के जो नॉर्म्स हैं that has to be followed, उसे भी फॉलो किया, किसी प्रकार का ट्रांजैक्शन और सारी चीजें वो इन्फॉर्मेशन आपका फाइनेंस जो इंटेलिजेंस यूनिट है उसको प्रोवाइड आपका किया करना पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं, India US to launch a semiconductor semi sub committee, ये जीएस पेपर के अंदर इंक्लूड होगा, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे आईपीई आईपीईएफ के बारे में भी we will discuss. तो ये साइंस टेक का टॉपिक कल भी मैंने बहुत डिटेल में आपसे डिस्कस किया था सेमीकंडक्टर्स के बारे में, we have discussed in detail about the semiconductors, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। तो देखो आज के समय में अगर देखोगे ना तो इन सेमीकंडक्टर्स की बहुत अधिक डिमांड बढ़ रही है, खासतौर से जब आज हम फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की बात करते हैं, इस फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के अंदर टेक्नोलॉजी बेस्ड जो प्रोडक्ट्स होते हैं, टेक्नोलॉजी बेस्ड जो प्रोडक्ट्स होते हैं, उन टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें, जो टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट्स आपके होते हैं, उन टेक्नोलॉजी बेस्ड जो प्रोडक्ट्स हैं, those technology based products, technology based जो प्रोडक्ट्स हैं, उन टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट्स की बात किया जाए तो उसमें उसमें सेमीकंडक्टर की बहुत ज़्यादा डिमांड आपकी होती है। टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट्स में जो भी देश आगे होगा इकोनॉमिक पॉलिटिकल लेवल पे वो भी आगे रहेगा। जैसे मान लो फाइव जी है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बायोटेक्नोलॉजी, बहुत सारे एरियाज हैं। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जितनी भी चीज़ें बनेंगी, इलेक्ट्रॉनिक्स जितनी भी चीज़ें बनेंगी उसमें सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल, ऑटोमोबाइल सेक्टर जितनी बनेंगे उनको भी सेमीकंडक्टर का जरूरत है। तो यहाँ पे क्या है कि सेमीकंडक्टर को प्रमोट करने के लिए भारत ने भी कई सारी स्कीम लेकर आई, बट यहाँ पे इंडिया यूएस भी एमओयू इन्होंने साइन किया। और इसके लिए अभी देखो सेमीकंडक्टर सब कमेटी का गठन किया गया है जिसमें यूएस का डिपार्टमेंट इन्वॉल्व है और साथ में हमारे ministry of electronic information technology, ministry of commerce, ये भी इन्वॉल्व है कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर एक सप्लाई चेन डेवलप किया जाए जिसके माध्यम से जो सेमीकंडक्टर का एरिया है वहां पे इंडिपेंडेंस आए कि हम अपनी सेमीकंडक्टर की जो नीड है उसको पूरा कर सकें। तो एक सप्लाई चेन लेना, सप्लाई चेन लेना। दूसरा एक टर्म यूज होता है फ्रेंड शोरिंग। फ्रेंड शोरिंग का मतलब क्या है, देखो यहाँ पे क्या है कि देश एक फ्रेंड शोरिंग के कंसेप्ट की तरफ वर्क कर रहे हैं। यहाँ पे मतलब जैसे मान लो इंडिया डेमोक्रेसी है, यूएसए डेमोक्रेसी, तो ये क्या है, ये सेम माइंडसेट कैरी करते हैं, मतलब अपनी भी एक पॉलिटिकल वैल्यू, राजनीतिक वैल्यू, सामाजिक वैल्यू सेम सी है। तो ऐसे देश जो कि सेम वैल्यू को कैरी करते हैं वो आपस में व्यापार करें, एग्रीमेंट साइन करें, एमओयू साइन करें, तो इसे हम फ्रेंड शोरिंग भी शब्द भी इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो कमर्शियल डायलॉग है इस और जिसके माध्यम से एमओयू इंडिया और यूएस के बीच में साइन हुआ, तो इसी एरिया में आपका फोकस किया गया, चाहे आपका सेमीकंडक्टर हो, क्लीन टेक्नोलॉजी हो, या आप कह सकते हो कि कैसे इकोनॉमिक रिकवरी को किया जाए, या डिजिटल ग्रोथ कैसे किया जाए, डिजिटल गवर्नेंस कैसे इंप्रूव किया जाए, इन एरियाज में फोकस आपका किया जा रहा है इंडिया यूएस की बात किया जाए तो यहाँ पे फ्रेंड शोरिंग के इस कंसेप्ट को आपको ध्यान में रखना है। इवन इससे पहले भी इंडिया यू इंडिया और यूएस ने इन पर फोकस किया, that is India initiative of critical emerging technologies, जिसमें टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी के इमर्ज हो रही हैं, चाहे वो आपकी चाहे वो आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो या आपकी फाइव जी टेक्नोलॉजी, बहुत सारे एरियाज में जो टेक्नोलॉजीज इमर्ज हो उसमें पार्टनरशिप लेकर आना देशों के बीच में, इंडिया और यूएसए के बीच में पार्टनरशिप लेकर, इस पर हम लोग बहुत पहले डिटेल में डिस्कस भी किया। अब देखो ये सब चीज़ें अगर देखो जिसमें कमर्शियल डायलॉग आपका हो रहा है इंडिया के बीच में और इन देशों के बीच में जो कमर्शियल डायलॉग आपका कंटिन्यूस बेसिस में हो रहा है, तो यहाँ पे फोकस किस बात पे किया गया है कि जो Indo Pacific economic framework for prosperity IPEF है, जिसमें इंडिया भी हिस्सा रहा है। मई 2022 में यूएस ने इसको लॉन्च किया था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी है, अभी आपको याद रखना इसमें इंडिया भी इसका हिस्सा है और भी देश लगभग 14 पार्टनर्स हैं। तो इस डायरेक्शन में आईपीएफ का ये जो एक प्लेटफॉर्म था, शायद इसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए या इसी के एम को एस्टैब्लिश करते हुए कमर्शियल डायलॉग अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इंडिया यूएस के बीच में। तो यहाँ पे खास तौर से जो भी डेवलपमेंट हो उसका बेनिफिट सभी तक रीच करे, इकोनॉमिक ग्रोथ हो, कॉम्पिटिटिवनेस इकोनॉमिक्स के बीच में इंक्रीज हो, साथ में सप्लाई चेन रिजिलियंसी हो, मतलब चीज़ों की सप्लाई पे बहुत इधर उधर का रुकावट ना आए, रॉ मटेरियल कोई प्रोवाइड कर रहा कंटिन्यूस करते रहे, उसको वेपनाइजेशन ना हो कि ये कह दे कि हम तभी आपको देंगे जब आप हमें हमारे इस इंटरेस्ट को पूरा करोगे, जैसे चाइना के माध्यम से किया जाए, तो इसको रोकने का प्रयास भी जो है वो कंटिन्यूस बेसिस में किया गया। तो यहाँ पे आईपीएफ का एम भी क्या है कि देश के डेवलपमेंट, पीस, प्रॉस्पेरिटी, इस पर फोकस किया जाए, इकोनॉमिक एक्टिविटीज इंक्रीज किया जाए, इंक्लूसिव ग्रोथ लेकर आया जाए, देश जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको ओवरऑल बेनिफिट आपके मिले। तो 14 आईपीएफ के पार्टनर लगभग 40% जो ग्लोबल जीडीपी, 28% ग्लोबल गुड्स की बात करें, सर्विस ट्रेड, तो ये सारा कंट्रीब्यूशन। तो ये फैक्ट थोड़ा सा आपको याद रखना है। पहले भी आईपीएफ पे मेंस में प्रश्न पूछा हुआ है, प्रीलिम्स में भी इसमें जरूर से प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके चार मेजर पिलर्स हैं। एक तो ट्रेड है, व्यापार है, दूसरा सप्लाई चेन है। सप्लाई चेन का जैसे मैंने आपको बताया कि मान लो किसी प्रोडक्ट को हम प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ों की जरूरत होती है, तो उसका एक चेन क्रिएट करना कि कोई देश है वो हमें प्रोवाइड कर रहा है, दूसरे देश को हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इस चेन को मेंटेन रखना, इसमें किसी प्रकार का जो वेपनाइजेशन है ना किया जाए। क्लीन एनर्जी पे फोकस करना, रिन्यूएबल एनर्जी, डीकार्बनाइजेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन पर फोकस करना, टैक्स एंटी करप्शन मेजर्स पे फोकस करना, टैक्स इस प्रकार के ना हो कि देशों जो देश है वो इन्वेस्टमेंट करने से डरें या या आपस में जो टैक्स रिजीम है उसमें यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहे। ये आपके चार मेजर पिलर्स हैं आईपीएफ के, जो कि प्रश्न आपके बन सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जीएस पेपर का का पेपर टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशन में। इसमें co production visual audio visual co production agreement आपका इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में ट्रांसफर साइन किया गया, ठीक है। U IAS चैनल को आप लोग जरूर से सब्सक्राइब करो, एक हैबिट डेवलप करो सेशन को लाइव देखने की, और आपकी एक बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि आप सेशन को शेयर भी करें, ठीक है। तो अगर आप तेईस की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा जरूर से प्रयास करें कि आप जब तक आपका प्रीलिम्स हो तो ऐसा ना हो कि पार्टिसिपेशन आप बिल्कुल ना रखें, तो प्रयास करें कि सेशन को जरूर से जहां भी आप जिस भी ग्रुप का हिस्सा हो उसमें शेयर भी करें। pdf मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पर आपको मिल जाएगा इसका pdf क्लास के बाद। एंड साढ़े नौ से दस बजे के बीच में आपका सेशन आ जाता है। सुबह सात बजे मंडे टू फ्राइडे आपका रहता है कि जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग डिस्कस भी करते हैं, एंड that is basically जो आपका प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज है, डिफरेंट न्यूज़पेपर के टॉपिक्स है। यहाँ पे हम लोग चाहे वो एडिटोरियल्स हो, इन न्यूज़ सीरीज के तहत जो जितने भी प्रीलिम्स से रिलेटेड टॉपिक्स हो और दूसरे टॉपिक्स हो वो भी सारे कवर होते हैं। तो आपको एक वीडियो में ही सारी चीज़ें मिल जाती हैं, आपको अलग से कुछ करने का जरूरत नहीं है। सो इंडिया ऑस्ट्रेलिया ने साइन किया है audio visual co production agreement under which private, quasi government, government agencies दोनों देश के ये एक साथ फिल्म प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर या मान लो ऐसी संस्थाएं भी हैं जिसमें सरकार का भी रोल है, प्राइवेट सेक्टर का भी रोल है, गवर्नमेंट एजेंसी, तो साथ में कार्य करके मूवी जो है बना सकते हैं, they can produce film together. तो यहाँ पे ऐसा एग्रीमेंट हम ऑस्ट्रेलिया से पहली बार साइन नहीं कर, मतलब ऑस्ट्रेलिया पहला देश नहीं जिसके साथ हम ये एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं, ये भी आपको याद रखना। और देशों के साथ भी हमने किया, चाहे यूके हो, फ्रांस, जर्मनी, इटली, कनाडा, इनके साथ हमने ऑलरेडी ये साइन कर रखे हैं। अब इसके बेनिफिट्स भी बहुत सारे हैं। जब दोनों के बीच में एग्रीमेंट साइन होते हैं तो कई प्रकार के टैक्सेशन से रिलेटेड या कई प्रकार के बेनिफिट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन हो जाती हैं, आसान हो जाती हैं। एंड जो रेस्पेक्टिव कंट्रीब्यूशन है of the producer of the two countries में vary from 20 to 80% of the final total cost of co produced work. अब इसमें देखो क्या होता है, मान लो एक साथ मिलकर कोई काम करते हैं ना, कौन कितना खर्चा करेगा, किसको कितना टैक्स पे करना है, इन सब पे थोड़ा सा एक प्रकार से क्लैरिटी रहेगी। और भी कई प्रोसीजरल एस्पेक्ट उसमें भी जो है वो आपकी क्लैरिटी बनी रहेगी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें, ठीक है। मैं इसका प्रश्न देख, कल जो मैंने आपको प्रश्न दिया था India improving digital governance will boost Indian economy, तो ये आंसर आपका लिखा गया है, आप देख सकते हो आर्या के द्वारा ये आंसर लिखा गया है। तो आप प्रेजेंटेशन पे थोड़ा सा वर्क सभी लोग कर सकते हो, ठीक है। अपने आंसर आप सेंड कर सकते हो, Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कल के session में भी देखोगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर देख लो, ये बढ़िया प्रेजेंटेशन है, जितनी चीज़ें कवर करना है वो करना है। बस यहाँ देखो कि जब भी 10 मार्क्स का प्रश्न हो या 15 मार्क्स का प्रश्न हो तो वर्ड्स लिमिट थोड़ा सा आप जरूर से काउंट करके रखो, बहुत समय नहीं। और जब भी आप आंसर लिखो तो आंसर आपका ये भी आप इंश्योर करो कि 8-9 मिनट आपको 10 नंबर में लग रहे हैं, 15-16 जो है मिनट या 17 मिनट एट मैक्स आपके 15 नंबर के प्रश्न में लग रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा समय दे रहे हो। तो ये चीज़ आप सीखने का प्रयास करो। कम्युनिटी पोस्ट में भी मैं आंसर डाल दूंगा तो आप लोग देख लेना। Unacademy से जरूर से आपको जुड़ना है, अभी 20% का डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, तो Unacademy के वेबसाइट पे जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है, यूपीएससी सीएससी सेलेक्ट करो, प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लो, कोड डालो SPLIV और आप जुड़ सकते हैं। जैसे ही जुड़ोगे तो जो अमाउंट होगा that will also be be reduce by 20%, और साथ में आप सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेज भी एक्सेस कर पाओगे। तो मेरे द्वारा अभी साइंस एंड टेक्नोलॉजी का कोर्स चल रहा है और भी कई सारे जो कोर्सेस हैं वो आपके आएंगे, वो तो आप एक्सेस कर सकते हो। साथ में टॉप एजुकेटर के जैसे देखो आरंभ बैच 16 तारीख से शुरू हो रहा है, तो वो भी आप एक्सेस कर सकते हो। जब आप Unacademy से जुड़ते हो तो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी जितने सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने, ऑप्शनल सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। तो आपको अलग से कुछ भी नहीं जुड़ना, आप जब ज्वाइन करोगे हर चीज आप एक्सेस कर सकते हो। अगर आप इसका कॉस्ट भी कैलकुलेट करो कि मान लो ऑप्शनल भी है, इतने सब्जेक्ट्स की लाइव क्लासेस हैं, वो सब एक्सेस कर सकते हो, मल्टीपल एजुकेटर के मल्टीपल कोर्सेस एक्सेस कर सकते हो, मतलब पूरा प्लेटफॉर्म में जितना कुछ आएगा सब कुछ एक्सेस कर सकते हो। तो 24 की तैयारी कर रहे हो, 25 की तैयारी कर रहे हो, तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए, ठीक है। तो लिंक नीचे दिया हुआ है, 20% का ऑफ बहुत होता है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो और साथ में अपनी प्रिपरेशन आगे ले जा सकते हो। ये स्टार्टिंग मैंने प्रश्न दिया था, इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में दो। ये प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज में ऑलरेडी कवर्ड टॉपिक है, तो इसका आंसर दो। मेंस का क्वेश्चन देख लो, weaponization of a country in this polarized world will not make world order stable. बढ़िया तरीके से जैसे ऑस्ट्रेलिया के बारे में हमने डिस्कस किया है तो उस पर आप सोच के जरूर से लिखें, ठीक है। तो इसका आंसर आप Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पर सेंड कर सकते हैं, जरूर से सेंड करें। देखो बहुत सारे बच्चे सेंड कर रहे हैं, आप लोग भी समय निकालो और आंसर सेंड करो, ठीक है। और ऐसा नहीं कि अब वन लाइनर टाइप प्रश्न बन रहा है, यहाँ पे सोचना पड़ेगा, इन आंसर को आपको लिखना है, अगर पढ़ना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, तो आपको अपने माइंड जो ब्रेन स्टॉर्मिंग है वो इसी प्रश्न के माध्यम, ऐसे प्रश्न के माध्यम से ही आपकी हो पाएगी। तो ये जरूर से ध्यान रखें। U IAS channel को जरूर से सब्सक्राइब करें और जो रिवीजन सीरीज के टॉपिक्स अभी 3 मैंने कवर किए हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के 2 लेक्चर हो चुके हैं, एक ज्योग्राफी एनवायरनमेंट का कल एक लेक्चर था, तो उसको भी आप लोग गो थ्रू हो, अपने नोट्स बनाएं, pdf भी प्रॉपर आपको मिल रहा है। So thank you everyone, thank you.